नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल GYAN guru academy में। और बच्चों, बहुत ही बहुत ही खुशी की बात है कि फाइनली हम आ चुके हैं बच्चों समाज शास्त्र के आखिरी अध्याय पर। बच्चों आखिरी चैप्टर है आप लोग का, यह आखिरी चैप्टर होगा बच्चों पांचवा चैप्टर, और इसका part 1 जिसमें हम पढ़ने वाले हैं बच्चों थ्योरी को। इस part 1 में बच्चों चैप्टर से रिलेटेड जितने भी फैक्ट्स हैं सभी को पढ़ेंगे। तो यदि एक बार फिर से मैं आप लोग को याद दिलाना चाहता हूं कि पहले चैप्टर से लेके आखिरी चैप्टर तक आपने हमारी वीडियो देखी है बच्चा, ठीक है, आपने अब तक हमारी वीडियो देखी है तो एक भी बच्चों क्वेश्चन आपका बोर्ड एग्जाम में वापस नहीं ऐसा होगा कि जो आ जाए और आप न कर सकें, ठीक है। इसीलिए आप हमारी सभी वीडियोज को, अ, एक बार पुनः देख लें यदि अब तक नहीं देखे हैं बच्चों। पूरा कोर्स मैंने करा रखा है आप लोग के लिए, ठीक है, पूरा का पूरा कोर्स करा दिया इस चैनल GYAN guru academy पे बच्चों, ठीक है। तो वही चीज़ रहेगी आप लोगों से कि यदि अभी तक आपने नहीं किया है बच्चों, आपने अभी तक नहीं पढ़ा है, उन वीडियोज को नहीं देखा है, तो प्लीज़ जाके देख लीजिए, ठीक है, जिससे कि आप बोर्ड एग्जाम में सिक्योर हो जाएं कि आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। ओके डियर, अच्छा स्कोर यदि आप करना चाहते हैं तो सिक्योर हो जाइए हमारी इन वीडियोज को देख के, ताकि आप एक, अ, सही पोजीशन पे रहें और अच्छा स्कोर कर सकें। ओके डियर, तो चलिए बेटा शुरू करेंगे आज के क्लास की। और देख सकते हैं आप पहला क्या बताया जा रहा है कि कार्य दिवस का 8 घंटे से कम होना, सामान्य कार्य के लिए समान मजदूरी का दिया जाना तथा सामाजिक सुरक्षा एवं पेंशन आदि बहुत से अधिकार सामाजिक आंदोलनों द्वारा प्राप्त किए गए। समझ में आ रहा है बच्चों कि यदि मान लीजिए कार्य का आधे घंटे से कम होना, कभी-कभी कार्य मतलब बहुत ज़्यादा कराए जाते थे तो आंदोलन हुए तो कार्य 8 घंटे से कम कर दिए गए, ठीक है। समान कार्य के लिए समान मजदूरी नहीं दी जाती थी तो आंदोलन हुआ तो ये हुआ। सामाजिक सुरक्षा नहीं मिलती थी, आंदोलन के बाद ये हुआ। पेंशन नहीं मिलती थी, ये सारी चीज़ें बच्चों आंदोलन के बाद ही, जो समाजिक आंदोलन किए गए उसके बाद ही हमें प्राप्त हुई। सार्वभौमिक, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार भारतीय संविधान द्वारा दिए गए प्रमुख अधिकारों में से एक है। समाजिक आंदोलन न केवल समाज को बदलते हैं बल्कि अन्य सामाजिक आंदोलनों को प्रेरणा भी देते हैं, ठीक है बच्चों। जिससे प्रेरणा मिलने से ये होगा कि समाजिक आंदोलन हुआ तो, तो इससे ये चीज़ हो गई, तो फिर क्या होगा बच्चों, समाजिक आंदोलन होगा तो ये बदलाव हो जाएगा, तो उसके लिए प्रेरणा मिल जाती है बच्चों। क्लियर है। सामाजिक आंदोलनों के लक्षण समझ लेते हैं बच्चों। सामाजिक आंदोलनों में निरंतर सामूहिक गतिविधियों की आवश्यकता होती है। ऐसी गतिविधियां प्रायः राज्य के विरुद्ध होती हैं, ऐसी गतिविधियां राज्य के विरुद्ध हो जाती हैं तथा राज्य की नीति तथा व्यवहार में परिवर्तन की मांग करती हैं बच्चों। सामाजिक आंदोलन को कम करने वाले लोगों के उद्देश्य तथा विचारधाराओं में भी समानता होती है। सामाजिक आंदोलन जनहित के विषय में परिवर्तन लाने के उद्देश्य से उत्पन्न होते हैं। सामाजिक समाजिक आंदोलन संरक्षित हितों तथा मूल्यों दोनों के विरुद्ध होते हैं, इसलिए इनका विरोध तथा प्रतिकार होना स्वाभाविक है। सामाजिक आंदोलन प्रचार योजनाओं की सहायता से सरकार पर दबाव बनाते हैं। भारत के राष्ट्रीय आंदोलनों के दौरान विदेशी सत्ता तथा पूंजी का मेल सामाजिक विरोधों का केंद्र बिंदु था। ठीक है बच्चों, भारत के राष्ट्रीय आंदोलनों के दौरान विदेशी सत्ता तथा पूंजी का मेल सामाजिक विरोधों का केंद्र बिंदु था। ठीक है, अगला पॉइंट है बच्चों, सामाजिक परिवर्तन तथा सामाजिक आंदोलनों में अंतर। सामाजिक परिवर्तन असंख्य व्यक्तियों तथा सामूहिक गतिविधियों का परिणाम होता है, जबकि सामाजिक आंदोलन में निरंतर सामाजिक प्रयास तथा लोगों की गतिविधियाँ शामिल होती हैं। चलिए बच्चे यहाँ समझते हैं कि समाज शास्त्र तथा सामाजिक आंदोलन। देखिए, प्रारंभ से ही समाज शास्त्र विशेष सामाजिक आंदोलनों में रुचि लेता है। फ्रांसीसी क्रांति में राजतंत्र को समाप्त करने के लिए तथा स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुता स्थापित करने के लिए सामाजिक आंदोलन चलाए गए थे। सामाजिक आंदोलन, वन मिनट डियर, ठीक है, चलिए सामाजिक आंदोलन के महत्वपूर्ण होने का कारण क्या है बच्चों? देखिए, समाज शास्त्र के सामाजिक आंदोलन काफी महत्वपूर्ण होते हैं। ईपी थॉम्सन जैसे इतिहासकारों ने बताया था या फिर बताया है कि जनसंकुल में तथा भीड़ में, जनसंकुल तथा भीड़ में भी नैतिक अर्थव्यवस्था होती है, उन्हें अपनी गतिविधियों में सही और गलत की समझ होती है। सामाजिक आंदोलनों के सिद्धांत की बात करें बच्चों तो सापेक्ष वंचन के सिद्धांत के अनुसार सामाजिक संघर्ष तब उत्पन्न होता है जब लोग यह महसूस करते हैं कि वे अपने आसपास के अन्य लोगों से निम्न स्थिति में हैं। सामूहिक कार्रवाई को सतत रूप से गतिशील रखने के लिए शिकायतों का विश्लेषण करना आवश्यक है, जिनसे एक साझी विचारधारा तथा रणनीति पर पहुंचा जा सके। मैकार्थी और जेल्ड के अनुसार सामाजिक आंदोलनों की सफलता संसाधनों अथवा विभिन्न प्रकार की योग्यता को गतिशील करने की क्षमता पर निर्भर होती है। सामाजिक संघर्ष के लिए एक संगठन, नेतृत्व तथा एक स्पष्ट विचारधारा भी होनी चाहिए। सामाजिक आंदोलनों के प्रकार बच्चों समझेंगे। सामाजिक आंदोलनों को निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया गया है। पहला है प्रतिदानात्मक, दूसरा है सुधारवादी, तीसरा है क्रांतिकारी। प्रतिदानात्मक सामाजिक आंदोलन व्यक्तिगत सदस्यों की व्यक्तिगत चेतना में परिवर्तन लाता है। जो व्यक्तिगत सदस्य होते हैं बच्चों, इनकी व्यक्तिगत चेतना में क्या करता है बच्चों, परिवर्तन ला देता है।
सुधारवादी समाजिक आंदोलन सामाजिक तथा राजनीतिक विन्यास को धीमी गति के द्वारा बदलने का प्रयास करता है। क्रांतिकारी समाजिक आंदोलन सामाजिक संबंधों में आमूल रूपांतरण का प्रयास प्रायः राजसत्ता पर अधिकार के द्वारा करते हैं। कुछ आंदोलनों में प्रतिदानात्मक, सुधारवादी तथा क्रांतिकारी तत्व एक साथ मिले होते हैं। पुराने तथा नए समाजिक आंदोलन। प्रारंभ में समाजिक आंदोलन वर्ग आधारित थे, जैसे कृषक, मजदूर वर्ग। उपनिवेशक विरोधी आंदोलन में ये एक साथ एकत्र थे। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इन वर्गों को एक नए सामाजिक आंदोलनों के सदस्यों के एक वर्ग और यहाँ तक कि एक राष्ट्र के संबंध रखने वालों के रूप में वर्गीकृत करना कठिन था। नए सामाजिक आंदोलनों की पुराने सामाजिक आंदोलनों में भिन्नता। नए सामाजिक आंदोलन नए प्रकार के राज्यों तथा समाज की स्थापना कर रहे हैं, जबकि पुराने आंदोलन ने शक्ति संबंधों के पुनर्गठन को केंद्रीय लक्ष्य के रूप में स्पष्टतः देखा है। पुराने सामाजिक आंदोलन राजनीतिक दलों के दायरे में काम करते थे तथा ये सत्ता के वितरण को बदलने के लिए होते थे, जबकि नए सामाजिक आंदोलन समाज में सत्ता के वितरण के को बदलने के बारे में न होकर जीवन की गुणवत्ता जैसे स्वच्छ पर्यावरण के बारे में थे। भारत ने भारत के नए सामाजिक आंदोलन में पहचान की राजनीति, सांस्कृतिक चिंताएँ तथा अभिलाषाएँ जैसे शब्द समाहित हैं। पारिस्थितिकी आंदोलन प्राकृतिक संसाधनों के अनियंत्रित उपयोग तथा विकास के ऐसे प्रतिरूप को अपनाना जिससे पहले से ही घटित प्राकृतिक संसाधनों के अधिक शोषण की मांग बढ़ती है, ने पारिस्थितिकी आंदोलन को जन्म दिया। उत्तराखंड राज्य का चिपको आंदोलन पारिस्थितिकी आंदोलनों के प्रमुख उदाहरणों में से सम्मिलित होते हैं बच्चों। साफ सुथरे पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने हाल ही में एकीकृत गंगा संरक्षण मिशन परियोजना एवं स्वच्छ भारत अभियान को प्रारंभ किया। वर्ग आधारित आंदोलन, देखिए किसान ने, किसानों ने आंदोलन जो किया था उसकी बात करेंगे यदि बच्चों, तो किसान आंदोलन औपनिवेशिक काल के पहले के दिनों में शुरू हुआ। कुछ किसान आंदोलन महात्मा गांधी के नेतृत्व के कारण आंशिक रूप से स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ गए। स्वतंत्रता के समय तिभागा तथा तेलंगाना किसान आंदोलन देखने को मिलते हैं। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद दो बड़े सामाजिक आंदोलन हुए, पहला नक्सली आंदोलन और दूसरा नए किसानों का आंदोलन।
स्वतंत्रता के बाद भारतीय किसानों की केंद्रीय समस्या भूमि थी। जो भारतीय किसान थे बच्चों, जो उनकी केंद्रीय समस्या थी वह भूमि थी, ठीक है। अब है कामगारों का आंदोलन, जो कामगार थे उनका आंदोलन बच्चों। औपनिवेशिक काल से पहले भी कामगारों के द्वारा विरोध किया जाता था, परंतु मजदूर संघ बनने के बाद आंदोलनों से मजबूती आई। भारत के राष्ट्रीय नेताओं ने उपनिवेश विरोधी आंदोलन में मजदूरों को भी शामिल किया। सर्वप्रथम बीपी वाडिया ने वर्ष 1916 में मजदूर संघ की स्थापना की थी। वर्ष 1920 में मुंबई में All India Trade Union Congress की स्थापना हुई। ब्रिटिश सरकार द्वारा वर्ष 1926 में मजदूर संघ अधिनियम पारित हुआ, जिसमें मजदूर संघों के पंजीकरण का प्रावधान किया। भूमंडलीकरण के कारण मजदूर संघों के सामने नए प्रकार की चुनौतियाँ सामने आई। अब बच्चे जाति आधारित आंदोलन, दलित आंदोलन क्या था बच्चों देखेंगे। दलितों का संघर्ष मानव के रूप में पहचान प्राप्त करने का संघर्ष है। दलित शब्द का प्रयोग 1970 के दशक के प्रारंभ में बाबा साहब अंबेडकर के अनुयायियों ने नव बौद्ध आंदोलनकारियों के संदर्भ में किया था। दलित आंदोलन की प्रकृति तथा पहचान के अर्थ में भिन्नता के बावजूद उनमें समानता, आत्मसम्मान तथा अस्पृश्यता उन्मूलन के लिए एक समानता की खोज रही है। वर्तमान में दलित आंदोलन ने जनमंडल में निर्विवाद रूप से स्थान प्राप्त कर लिया है। अगला है बच्चों, पिछड़े वर्ग व जातियों के आंदोलन। राजनीतिक इकाइयों के रूप में पिछड़ी जातियों का उदय औपनिवेशिक था तथा उपनिवेशोत्तर दोनों कालों में हुआ। 19वीं सदी के अंत में पिछड़े वर्गों को संज्ञा का प्रयोग बच्चों किया गया था, ठीक है। और बच्चों बात हो रही उच्च जाति का जनाब। दलितों तथा अन्य पिछड़े वर्गों के उदय ने उच्च जाति के मन में यह शंका उत्पन्न की कि उनके अल्पसंख्यक होने के कारण सरकार उनकी कोई परवाह नहीं करती है। स्वतंत्रता से पूर्व की स्थिति से तुलना की जाए तो आज निम्न जाति तथा जनजाति समूहों की दशा में सुधार हुआ है। जनजातीय आंदोलन की बात करें बच्चों, भारत में अधिकतर जनजातीय आंदोलन मध्य भारत की तथाकथित जनजातीय बेल्ट में स्थित, जैसे छोटा नागपुर व संथाल परगना आदि। नए गठित हुए झारखंड राज्य का मुख्य भाग इन्हीं से बना है। यहाँ जनजातीय आंदोलनों का इतिहास सौ वर्ष पुराना है।
पूर्वोत्तर राज्यों के जनजातीय आंदोलन अपनी विशेषताओं के लिए प्रसिद्ध हैं। झारखंड की बात करेंगे बच्चों, झारखंड के सामाजिक आंदोलन के प्रमुख नेता बिरसा मुंडा थे। समझ में आ रहा है बच्चों? झारखंड के सामाजिक आंदोलन के जो प्रमुख नेता थे बिरसा मुंडा थे, जो एक आदिवासी थे। साक्षर होने के बाद झारखंडियों को संगठित सजातीय चेतना तथा साझी पहचान बनाने में सहायता मिली। कई कारणों से झारखंड में आंदोलनकारी नेताओं ने प्रदर्शन की, जैसे सिंचाई परियोजना तथा गोलीबारी क्षेत्र के लिए भूमि का अधिग्रहण करना आदि। वन उत्पाद का राष्ट्रीयकरण करना आंदोलन का प्रमुख कारण था, जिसका उन्होंने बहिष्कार किया। पूर्वोत्तर की बात करें बच्चों, स्वतंत्रता के बाद नए राज्यों के निर्माण की प्रक्रिया के अंतर्गत, जो नए राज्यों के निर्माण की प्रक्रिया हुई उसके अंतर्गत इस क्षेत्र के सभी पर्वतीय क्षेत्रों के जिलों में अशांति उत्पन्न हो गई थी। अपनी अथक पहचान, अपनी पृथक पहचान तथा पारंपरिक स्वायत्तता के कारण किसी प्रशासनिक तंत्र में सम्मिलित नहीं होना चाहते थे। जनजातीय लोगों का वन भूमि से विस्थापन सभी जनजातीय आंदोलनों को आपस में जोड़ता है। क्लियर है बच्चों? जितने भी जनजातीय आंदोलन थे सभी को आपस में जोड़ता है। ठीक है, महिलाओं का आंदोलन समझेंगे बच्चों। उन्नीसवीं शताब्दी में, उन्नीसवीं सदी में क्या हुआ था बच्चों के महिला संगठन, बीसवीं सदी के प्रारंभ से ही राष्ट्रीय तथा स्थानीय स्तर पर महिलाओं के संगठन में वृद्धि देखी गई। Women's India Association, All India Women's Conference आदि प्रमुख एसोसिएशन की स्थापना की गई। कुछ वुमेन्स एसोसिएशनों के कार्यक्षेत्र व्यापक थे, परंतु कुछ के संकुचित थे। कृषि संघर्ष तथा क्रांतियाँ बच्चों, ठीक है, देखिए औपनिवेशिक काल में जनजातीय तथा ग्रामीण क्षेत्रों में प्रारंभ होने वाले संघर्षों में महिलाओं ने पुरुषों के साथ भाग लिया। बंगाल का तिभागा आंदोलन तथा महाराष्ट्र में वरली जनजाति की क्रांति में इस प्रकार के उदाहरण देखने को मिलते हैं। 1947 के बाद क्या हुआ बच्चों? देखिए 1970 के दशक के मध्य में भारत में महिला आंदोलन का नवीकरण हुआ। इस काल के महिला आंदोलनों में संगठनात्मक रणनीति तथा विचारधाराओं दोनों में परिवर्तन हुआ। इस काल में महिलाओं के प्रति हिंसा के विरुद्ध काफी अभियान चलाए गए। जेंडर दृष्टि से समतावादी समाज मुख्यतः दो कारणों पर आधारित है। पहला है महिलाओं को शिक्षित किया जाए, दूसरा है लैंगिक अनुपात में संतुलन बनाया जाए। हाल ही में भारत सरकार द्वारा चलाई गई योजना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ लैंगिक दृष्टि से समतावादी समाज को मूर्त रूप देने में सहायक सिद्ध हुई है। ठीक है बच्चों, तो क्लियरली बच्चों ये जो आप लोग का समाजिक आन्दोलन वाला चैप्टर है, पांचवा चैप्टर है, पूरे चैप्टर को मैंने बच्चों एक रिफ्रेश क्लास में आप लोग को समझा दिया बच्चों। ठीक है, मतलब एक पूरी अच्छी तरीके से मैंने आप लोग को पढ़ा दिया इसको। अब इसके क्वेश्चंस करेंगे बच्चों कल से, पहला पार्ट, दूसरा पार्ट और तीसरा पार्ट, तीन आएंगे बच्चों क्वेश्चंस के पार्ट आप लोग के, part 1, part 2, part 3। ठीक है, तो किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। आखिरी चैप्टर है बच्चों, इसके बाद आएंगे आप लोग के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज। क्लियर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज आएगी। जो भी बच्चा अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया होगा लाइक कर देंगे, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देंगे। चलिए जाने के पहले वही चीज़ बच्चों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपनों के प्यार के साथ, हल्की सी मुस्कान के साथ कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, खुदा हाफिज।